अक्सर हम अपने घर को सजाने के लिए, organize करने के लिए काफ़ी सारे महंगे प्रोडक्ट्स बाय करते हैं, चाहे आप शॉप से बाय करें, चाहे आप ऑनलाइन बाय करें। बट कभी-कभी वो प्रोडक्ट वर्थ होते हैं, वही चीज़ें हमें अपने घर पे भी मिल जाती हैं। तो चलिए आज का जो वीडियो होने वाला है दोस्तों, वो होने वाला है कि किस तरीके से आप बिल्कुल बजट में अपने घर को organize कर सकते हैं और सुंदर बना सकते हैं। तो इसके लिए जो मेरी सबसे पहले टिप ये है दोस्तों, अक्सर जो हमारे चेस्ट ऑफ ड्रॉर्स होते हैं वो इस तरीके से अनऑर्गेनाइज रहते हैं। तो आप इन्हें देख सकते हैं, पूरा सामान इसके अंदर फैला हुआ है क्योंकि इसके अंदर हमने कोई भी ऑर्गेनाइज़र यूज़ नहीं करा है इस तरीके से। तो आज हम बनाने वाले हैं इसके लिए ऑर्गेनाइज़र बिल्कुल फ्री में। तो हम जब ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं तो इस तरीके के कार्डबोर्ड हमारे पास कई ज़्यादा मात्रा में इकट्ठे हो जाते हैं। कुछ बड़े साइज़ में होते हैं, कुछ छोटे साइज़ में होते हैं, बट मैं इन्हें संभाल के रखती हूँ कि ये मेरे ड्रॉर को organize करने के लिए बहुत ही अच्छे रहते हैं। तो हम क्या सोचते हैं, कभी छोटा वाला फेंक देते हैं या बड़ा वाला फेंक देते हैं कि हमें एक ही साइज़ का चाहिए। नहीं, ऐसा नहीं करना है आपको। जो भी ऑर्गेनाइज़र है दोस्तों, अगर बड़ा साइज़ का है तो आप मतलब जिस हिसाब से आपकी ड्रॉर की शेप है उस हिसाब से आप इसे कट कर लीजिए। तो जिस तरीके से छोटे साइज़ का है तो मैं साइड से चाकू की हेल्प से इसे जो एजेस हैं वो कट कर लूँगी। और ये काफ़ी अच्छे ऑर्गेनाइज़र होते हैं कि एक बार टाइम हम बोर भी हो जाते हैं तो हम इन्हें ईज़िली फेंक लेते हैं और ये हमारी चीज़ों को काफ़ी अच्छे से organize करके रख लेते हैं क्योंकि ये उन चीज़ों को सेपरेट कर लेते हैं जो जो चीज़ें हमें इसमें रखनी है। तो इस तरीके से मैंने अब ये देखिए, ये इस तरीके का लंबा है, इसके अंदर भी कुछ सामान आया था। तो ये अंदर का सामान निकालने के बाद मैं क्या करूँगी, इसे ऊपर से तो सेलो टेप लगा लूँगी कि ये अच्छे तरीके से रैप हो जाए। सेलो टेप लगाने के बाद अब हमें क्या करना है दोस्तों, इसे हम बीच से कट कर लेंगे क्योंकि इतना लंबा तो आएगा नहीं ड्रॉर में। तो इस तरीके से हम इसे बीच से कट कर लेंगे। तो इसी तरीके से जितने भी आपके पास इस तरीके के कार्टन बॉक्स हैं उनको आप बीच से साइड से कट करके इनका बहुत ही अच्छा ऑर्गेनाइज़र बना सकते हो। तो ये मेरे पास काफ़ी सारे बॉक्सेस हो चुके हैं, इन्हें मैंने सबको कट कर लिया है। और इसी तरीके से हमारे पास दोस्तों ये फ़ोन के बॉक्सेस भी रहते हैं, ये भी काफ़ी अच्छे ऑर्गेनाइज़र होते हैं। तो मेरे पे पता नहीं कितने सालों से इकट्ठे हैं, मैं हर ड्रॉर में से लगाती रहती हूँ। तो पहले तो आपको क्या करना है, हमेशा ड्रॉर की अच्छे से सफाई कर लीजिए और चीज़ों को अलग-अलग पार्ट में डिवाइड कर लीजिए कि मतलब आपको पेच कस प्लास इस साइड रखने हैं, ये टूल्स इस साइड रखने हैं, पेंसिल्स इस साइड रखनी है या सेलो टेप स्टेपलर इस साइड रखने हैं। तो उसके बाद इसे सफाई कर लीजिए। और उसके बाद मैंने अपने ड्रॉर को कर लिया है organize. तो आप देख सकते हैं कि ड्रॉर काफ़ी अच्छे से organize हो चुका है। आप चाहे तो इन बॉक्सेस में कलर भी कर सकते हैं या एज इट इज़ भी इसे रख सकते हैं, वो आपकी इच्छा।
तो देखिए इस तरीके से मैंने चीज़ों को अलग अलग रख लिया और इससे मेरी चीज़ें काफ़ी अच्छे से organize भी रहती हैं और लंबे समय तक ऐसे ही रहती हैं। तो ये सबसे अच्छा बेनिफिट होता है इस चीज़ में। तो जो मेरी नेक्स्ट टिप है दोस्तों वो है इन जो रैप वाली पॉलीथीन्स आती हैं इनको लेके। तो ये मेरे पास काफ़ी ज़्यादा मात्रा में थी, तो इससे मैंने शायद कुछ ऑर्गेनाइज़र मंगाया था तो उसमें ये पॉलीथीन आई, तो इसको मैंने क्या करा, इस तरीके से फोल्ड कर लिया है। और फोल्ड करने के बाद ये मैं इसे फेंक नहीं सकती थी क्योंकि कभी हमें शिफ्टिंग की ज़रूरत पड़ जाती है, कभी हमें क्रॉकरी भेजने की ज़रूरत पड़ जाती है। जब हम शिफ्ट करते हैं ज़्यादातर सामान को तो इन पॉलीथीनों की बहुत ज़्यादा आवश्यकता होती है। तो इन पॉलीथीनों को संभालने के लिए अब मैं कहीं पे रखती तो वो मेरा ज़्यादा स्पेस लेता, तो इनके लिए सबसे बेस्ट था मेरा ये हैक कि मैंने इन्हें क्या करा, इन्हें डाला है कुशन कवर के अंदर। कुशन कवर के अंदर डालने से तो पहला तो ये फ़ायदा है कि अगर आपके पास एक्स्ट्रा कुशन नहीं है तो आप इनके अंदर इस तरीके की पॉलीथीन को फिल कर सकते हैं। सेकंड चीज़ कि ये आपका एक बहुत अच्छा ऑर्गेनाइज़र का काम करेगा। इसके अंदर डालने के बाद आप बिलीव नहीं करेंगे, आपको पता भी नहीं चलेगा कि इसके अंदर आपने ये पॉलीथीन डाली है। और ये काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट भी होती है, ऐसे नहीं होता कि आपने इसको रैप करा तो ये जो कुशन होगा वो बहुत ज़्यादा हार्ड होगा, नहीं, कुशन है वो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट आपको लगेगा और काफ़ी ज़्यादा फ्लफी भी लगेगा, एकदम हैवी सा लगेगा कि आपने काफ़ी अच्छे वाला कुशन यूज़ करा है। तो इसे देखिए मैंने हमेशा अपने सोफ़े में लगाया के रखा रहता है, तो कोई भी इसको जज नहीं कर पाता कि इसके अंदर कुशन नहीं है। आप भी ये हैक ट्राई कर सकते हैं कि जब आपके पास इस तरीके के जो ये बबल रैप्स होते हैं काफ़ी ज़्यादा मात्रा में इकट्ठे हो जाएं, और काफ़ी यूज़फुल ये हैक मुझे लगता है। तो मेरी जो नेक्स्ट टिप है दोस्तों वो भी सोफ़ों को लेकर है कि अक्सर मतलब हम वही सोफ़ा कवर बिछा बिछा के बोर हो जाते हैं, या हमारे पास एक्स्ट्रा पेयर नहीं होता, या हम बाय नहीं करना चाहते, तो सबके अलग अलग प्रॉब्लम्स होती हैं। तो इसके लिए सबसे अच्छा हैक ये है कि आपके पास इस तरीके की सिंगल बेड की बेडशीट हो, और बेडशीट आपको कॉटन की ही लेनी है। आप चाहें तो इस तरीके के टेसल्स इसमें लगा सकते हैं। तो ये मैंने टेसल्स तो लगाए हैं बट ये इतना काम नहीं करा है क्योंकि टेसल्स मैंने जिस साइड से लगाए हैं उस साइड से मैं इसे बिछा नहीं पाती हूँ। तो आपको करना क्या है, इस तरीके से बेडशीट को फोल्ड करना है और फोल्ड करने के बाद आप इसे सोफ़े के ऊपर लगा लीजिए। आपको पता भी नहीं चलेगा या किसी को भी नहीं पता चलेगा कि आपने एक बेडशीट इसके ऊपर बिछाई है। ये ऐसा लगता है सोफ़ा थ्रो आपने बिछाया है।
इससे एक तो आपका सोफ़ा भी गंदा नहीं होगा, आप थोड़ा बहुत चेंज चाहती हैं तो आपका जो लिविंग रूम है वो बिल्कुल ही अलग चेंज सा हो जाएगा एकदम, उसमें मतलब आपको काफ़ी ज़्यादा चेंजेस नज़र आएंगे। तो ये वाला हैक आप नेक्स्ट टाइम ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बट हाँ, जो भी बेडशीट लें वो कॉटन की ही लें। और ये जो मैंने बेडशीट बाय करी है दोस्तों, अगर आपको भी बाय करनी है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करिए, मैं आपको इसका लिंक दे दूँगी। तो मेरा जो नेक्स्ट हैक है दोस्तों, अक्सर वुडन फर्नीचर को लेकर है। अक्सर जो हमारे वुडन फर्नीचर होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा दिन प्रतिदिन डल हो जाते हैं। इनको मेंटेन रखने के लिए आपको क्या करना है दोस्तों, सबसे पहले आपको लेना है कोकोनट ऑयल। सिंपल सा जो कोकोनट ऑयल आप यूज़ करते हैं वो ले लीजिए और थोड़ी सी अमाउंट में आपको कोकोनट ऑयल लेना है। एक चम्मच के करीबन आप कोकोनट ऑयल लेंगे। उसके बाद आपको लेना है दोस्तों कॉटन का कपड़ा और इसमें ये थोड़ा सा जो ऑयल है वो अच्छे से लगा लेना है। बस ध्यान ये रखना है कि ऑयल ज़्यादा नहीं होना चाहिए। ऑयल ज़्यादा होने से क्या होगा, एक तो जो आपका फर्नीचर है उसमें काफ़ी ज़्यादा और ज़्यादा डस्ट लग जाएगी। बस हल्का सा ऑयल आपको ले लेना है और उसको अच्छे से अपने जो टेबल है, आपका डाइनिंग टेबल, चेस्ट आउटर, जो भी आपका वुडन फर्नीचर है उस पर अच्छे से स्प्रेड कर लीजिए। स्प्रेड क्या कर लीजिए, जैसे एक तरीके से क्लीनिंग आप करते हैं ना, उस तरीके की क्लीनिंग आपको कर लेनी है। तो आप देखेंगे जो आपका फर्नीचर है वो काफ़ी अच्छा शाइन भी करेगा और वो काफ़ी अच्छे लॉन्ग टाइम तक सेव भी रहेगा। नेक्स्ट जो मेरी टिप है दोस्तों वो बेडशीट को लेकर है कि अक्सर जो हमारे हैवी मैट्रेस होते हैं जिनकी हाइट ज़्यादा होती है उसमें बेडशीट बिछाना थोड़ा सा टफ हो जाता है अकॉर्डिंग टू जो पतले वाले मैट्रेस होते हैं। तो इनको बिछाने के लिए आपको क्या करना है दोस्तों, सबसे पहले आपको मैट्रेस को हल्का सा उठाना है और आगे की साइड खींचना है, तो जिससे वो पीछे की साइड स्पेस रह जाए। उसके बाद मैं क्या करती हूँ दोस्तों, इसमें इस तरीके की जो होते हैं ना नोट, वो बांध देती हूँ चारों साइड से। नोट बांधने से एक तो मेरी बेडशीट बिल्कुल भी नहीं खिसकती है, एज it is रहती है। तो इस तरीके से आप बेडशीट पे नोट्स बांध दीजिए और बेडशीट को पूरी तरीके से फैला लीजिए। जब बेडशीट को आप पूरी तरीके से फैला लें, उसके बाद आपको करना क्या है, जो ये नोट है इसको आपको मैट्रेस के नीचे लगाना है इस तरीके से। मैट्रेस के नीचे लगाने में पहले हम चारों साइड से इस तरीके से लगा लेंगे। पीछे की साइड हम अच्छे से मैट्रेस के नीचे दबा देंगे। ये देखिए, जब आप चारों साइड से इस तरीके से बिछा लें, चारों जो नोट हैं उसको मैट्रेस के नीचे लगा दें। उसके बाद आपको इसको हल्का सा पुश करना है और ये देखिए आपका आगे की साइड से और पीछे की साइड से एकदम मैट्रेस परफेक्ट आ जाएगी, इस पर बिल्कुल भी सलवटें नहीं आएंगी। और जो बची हुई साइड है, उसमें आपको क्या करना है, जो ये बेडशीट लटक रही है उस साइड में आपको क्या करना है, इस तरीके का आपके पास जो पराठा पलटने का पलटा आता है वो आप ले लीजिए। यहाँ पे आप कॉम्ब भी ले लीजिए, मुझे ये ज़्यादा बेटर लगता है क्योंकि ये थोड़ा बड़ा होता है। इस तरीके से मैं इसको पुश कर लेती हूँ। तो पुश करने से क्या होता है, ये बेडशीट मैट्रेस के नीचे अच्छे से दब जाती है और जो बेड है वो काफ़ी अच्छा सुंदर लगता है। एकदम जो बेडशीट है उसमें बिल्कुल भी सलवटें नहीं आती हैं। तो इसी तरीके से आप दोनों साइड से करने के बाद आपको क्या करना है, पिलो वगैरह लगा लीजिए। जिस तरीके से आप अपने बेड को बनाते हैं उस तरीके से आप अपने बेड को बना लीजिए। तो आई होप दोस्तों आज की टिप्स एंड ट्रिक्स आपको मेरी ज़रूर पसंद आई होंगी। तो पसंद आई होगी तो करना क्या है, मुझे कमेंट सेक्शन में ये ज़रूर बताइएगा कि आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा। तो अब मिलते हैं दोस्तों आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care.